प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से कर्फ्यू के ऐलान का राजधानी SHIMLA में कितना असर हुआ, इसका जायजा SHIMLA के हमारे संवाददाता विकास शर्मा ने रिज मैदान पर जाकर लिया। देखिए रिपोर्ट।
हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस का खौफ लगातार लोगों के दिलो दिमाग पर है और ऐसे इसी बीच हम लोग इस समय SHIMLA के ऐतिहासिक रिज मैदान पर हैं। आप लोग सभी जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश को पहले LOCKDOWN किया गया, जब लोगों ने बात LOCKDOWN LOCKDOWN की नहीं मानी, उसके बाद कहीं ना कहीं अब सरकार को कर्फ्यू लगाना पड़ा है। ऐसे में ऐतिहासिक रिज मैदान की तस्वीरें आपको दिखाएं। इस तरफ ये जो पुलिस के जो ऑफिशियल्स हैं, पुलिस के जो लोग हैं, ये लोग जो हैं अब लगातार लोगों के आने जाने के ऊपर चेकिंग जो है वो लगातार यहाँ पर कर रहे हैं कि आखिर किस काम से कौन व्यक्ति जो है वो कर्फ्यू के दौरान किस तरह से यहाँ पर घूम रहा है और अगर कहीं किसी जरूरी काम से जा रहे हैं तो पुलिस के जो ऑफिशियल्स हैं वो यहाँ पर चेक कर रहे हैं लगातार लोगों को और ये उनको बताया जा रहा है कि कर्फ्यू जो है वो यहाँ पर लगा है, तो ऐसे में आप खुलेआम जो है वो यहाँ पर नहीं घूम सकते। कुछ बैंक के कर्मचारी हैं तो किसी को आईजीएमसी जाना है और इसी तरह से कमोवेश हालात पूरे हिमाचल प्रदेश के हैं। आप देख सकते हैं सबसे ज्यादा भीड़ भाड़ इसी ऐतिहासिक रिज मैदान पर रहती है, क्योंकि जो टूरिज्म प्लेस भी है तो ऐसे में टूरिस्ट प्लेस होने के कारण ज्यादातर लोग जो हैं वो यहाँ पर पहुंचते थे। इसी बीच आपको ये भी तस्वीरें दिखाएं कि यहाँ पर कुछ कर्मचारी जो हैं वो यहाँ पर पहुंचे हैं और सैनिटाइज करने का काम जो है वो यहाँ पर किया जा रहा है। SHIMLA में जिस तरह से कर्फ्यू जो है पूरे हिमाचल प्रदेश में कल देर शाम पांच बजे से यहाँ पर लगा दिया गया था, इसके बाद अब पहल पहल बिल्कुल थम गई है। कहीं भी कोई व्यक्ति जो है वो यहाँ पर ना दिखाई दे, इसको सुनिश्चित करने के लिए प्रशासन जो है वो यहाँ पर प्रयास यहाँ पर कर, कर रहा है। इसके अलावा अगर बात करें कल की, तो जो यहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं उन्होंने ये साफ कर दिया है कि कर्फ्यू के बीच अब कल यानी कि वीरवार के दिन सुबह आठ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक जो है वो कुछ समय के लिए कर्फ्यू में ढील भी यहाँ पर दी जानी है। तो वजह बिल्कुल साफ है कि लोग जो चीजें खरीदना चाहते हैं कुछ समय के लिए दुकानें जो हैं वो यहाँ पर खुलेंगी और लोग अपनी व्यवस्था के अनुसार वहां से चीजें खरीद पाएंगे। कैमरा पर्सन दीपक चौहान के साथ विकास शर्मा, Janta TV, SHIMLA.